नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि लोकसभा में जिस तरीके से कल सिक्योरिटी ब्रीच का मामला देखने के लिए मिला, उसके बाद आज उस मामले को लेकर हंगामा कर रहे विपक्ष के 14 सांसदों को, कुल मिलाकर 15 सांसदों को पूरी शीतकालीन सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, 14 लोकसभा के और एक राज्यसभा के सांसद को पूरी शीतकालीन सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है, जिसमें से Congress के 9 सांसद हैं और अन्य विपक्षी दलों के 5 सांसदों के खिलाफ सदन की कार्रवाई बाधित करने के आरोप में कार्रवाई की गई है। तो इस वक्त की बड़ी खबर है, आपको बता दें कि ये बड़ा एक्शन लिया गया है, जहां पर कुल मिलाकर 15 सांसदों पर पूरे शीतकालीन सत्र के लिए जो है पर रोक लगा दी गई है, जिसमें से 14 लोकसभा और एक राज्यसभा के सांसद है जिनके ऊपर यह कार्रवाई देखने के लिए मिली है, क्योंकि वो सदन के खिलाफ कार्रवाई जो है बाधित कर रहे थे। तो 14 लोकसभा और एक राज्यसभा के सांसद है, कुल मिलाकर 15 सांसदों को सस्पेंड कर दिया गया है। इससे पहले भी विपक्ष के 5 सांसदों को निलंबित किया गया था और अब 9 और सांसदों को निलंबित कर दिया गया है। कौन कौन से है ये सांसद, कौन कौन सी पार्टी से है, क्या है इनका नाम, विस्तार से समझिए। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने लोकसभा में एक प्रस्ताव जो है पेश किया और इस प्रस्ताव में गलत बर्ताव के चलते 5 सदस्यों टीएन प्रतापन, हिबी एडेन, ज्योति मणि, राम्या हरिदास और डीन कुरियाकोस को निलंबित किया गया है। इस दौरान बी मेहताब सदन की अध्यक्षता कर रहे थे। इसके बाद विपक्षी सांसदों ने हंगामा शुरू कर दिया। इस पर स्पीकर भी, आपको बता दें कि जो स्पीकर है, स्पीकर बी मेहताब ने Congress के 9 अन्य सांसदों को निलंबित कर दिया। इसमें बेनी बह, जो है Behanan, V K Sreedharan, Mohammad Javed, P R Natarajan, Kanimozhi Karunanidhi, K Subramanian, S R Parthiban, S Venkatesan और मणिकम टैगोर के नाम शामिल है। तो संसद की सुरक्षा में चूक के मुद्दे पर लोकसभा में आज जमकर हंगामा देखने के लिए मिला। विपक्षी सांसदों ने खूब नारेबाजी की और इसी दौरान राजस्थान से आरएलपी पार्टी के सांसद हनुमान बेनीवाल ने लोकसभा की कार्रवाई के दौरान स्पीकर के पोडियम पर चढ़ने की कोशिश तक की। नारेबाजी करते हुए विपक्षी सांसद वेल में आ गए। विपक्षी सांसदों की मांग थी कि Amit Shah इस पूरे मुद्दे पर सदन में आकर बयान दे। राज्यसभा से सस्पेंड हुए डेरेक ओब्रायन, इससे पहले आज ही राज्यसभा से तृणमूल Congress के सांसद डेरेक ओब्रायन को सस्पेंड कर दिया गया। संसद में सुरक्षा चूक के मुद्दे पर विपक्ष के हंगामे के दौरान ओब्रायन प्रदर्शन करते हुए सभापति के पास आ गए थे। इसके बाद उन्हें सदन से निलंबित कर दिया गया। राज्यसभा से डेरेक ओब्रायन की को निलंबित करने का प्रस्ताव भाजपा की तरफ से सांसद पीयूष गोयल ने पेश किया। बताया गया कि संसद में सुरक्षा के चूक के मुद्दे को लेकर ब्रायन प्रदर्शन करते हुए सभापति के पास वेल तक पहुंच गए।
इस दौरान उन्होंने नारेबाजी की और सदन की कार्रवाई को स्थगित करने की कोशिश की। इसी के बाद टीएमसी सांसद को निलंबित करने का प्रस्ताव जो है सदन में लाया गया। तो आज हंगामे के बीच पहले Congress के पांच सदस्य जो है सांसदों टीएन प्रतापन, हिबी ईडेन, ज्योतिमणि, रम्या हरिदास और डीन जो है कुरियाकोस को निलंबित किया गया। हालांकि हंगामे हंगामा जो है वो जारी रहा, जिसके बाद Congress के बेनी बहनन, वी के श्रीकंदन, मोहम्मद जावेद और मणिकम टैगोर को भी निलंबित कर दिया गया। वहीं सीपीआईएम के पीआर नटराजन और एस वेंकटेशन पर भी कार्रवाई की गई। इसके अलावा डीएमके के कनिमोझी करुणानिधि और एसआर पार्थिबन और सांसद के सुब्रमण्यम को भी पूरे शीतकालीन सत्र से निलंबित कर दिया गया है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने विपक्षी जो है सदस्यों के हंगामे के बीच सांसदों के निलंबन का प्रस्ताव रखा था, जिसे स्वीकार कर लिया गया। तृणमूल Congress के राज्यसभा सांसद डेरेक ओब्रायन को राज्यसभा से पूरे शीतकालीन सत्र के लिए सस्पेंड कर दिया गया। उन पर यह कार्रवाई नियम दो सौ छह जो है छियानवे के तहत की गई। राज्यसभा के सभापति के अनुसार डेरेक जो है ओब्रायन ने सदन के वेल में जो है प्रवेश किया, नारे लगाए और सदन की कार्रवाई को बाधित की। सभापति जगदीप धनखड़ ने इसके बाद उनसे कहा कि कहां आप क्या कर रहे हो मिस्टर ब्रायन, आपने विशेष अधिकार का उल्लंघन किया है। मिस्टर डेरेक ओब्रायन तुरंत हाउस से बाहर चले जाए। जिसके बाद जो है उनके सस्पेंशन से इसकी शुरुआत हुई और कुल मिलाकर अब पंद्रह सांसदों को जो है अगर आप कहेंगे तो यहाँ पर उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है पूरे और शीतकालीन सत्र के लिए। तो अपने आप में बहुत बड़ी बात है ये कि चौदह लोकसभा और एक राज्यसभा के सांसद को इस तरीके से सस्पेंड कर दिया गया है। कार्रवाई जो है बात कर रहे थे। कल एक मामला देखने के लिए मिला और मामला जो जुड़ा था वो था सिक्योरिटी ब्रीच से जुड़ा हुआ, जहां पर लोकसभा के अंदर जो है कुछ लोग पहुंच गए और उन्होंने जो है बयानबाजी करनी शुरू कर दी। उन्होंने चीजें कहनी जो है शुरू कर दी। जो है लोकसभा के अंदर जो है दो व्यक्ति पहुंच गए और उसके बाद पहुंचने के बाद उन्होंने तुरंत जो है अपने जूते से कुछ निकाला और उसके बाद पूरा धुआं धुआं जो है वहां फैला दिया। जिसके बाद दोनों को सांसदों ने पहले पकड़ा, उसके बाद वहां पर तैनात सुरक्षा कर्मियों ने भी उन्हें पकड़ लिया और इसके बाद सिक्योरिटी ब्रीच को लेकर जमकर हंगामा भी देखने के लिए मिला है। और इसी बीच हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से Congress सांसद को निलंबित किया गया है और भी पार्टी के सांसद है। तकरीबन जो है आपको बता दें कि जोरदार हंगामा हुआ और Congress के नौ एमपी समेत पंद्रह विपक्षी सांसदों को सस्पेंड कर दिया गया है। तो बहुत बड़ा एक्शन लिया गया है, पंद्रह सांसदों को सस्पेंड किया गया है। नौ Congress के, दो सीपीएम के, दो डीएमके के और एक सीपीआई पार्टी के हैं और जिनको सस्पेंड किया गया है उसके बारे में भी हमने आपको बताया है कि किस तरीके से जो है इसके सस्पेंशन को लेकर जो है प्रहलाद जोशी द्वारा प्रस्ताव रखा गया था कि उन्होंने जो है पूरी तरीके से गलत तरीके से जो है बर्ताव किया है, गलत तरीके से काम किया है। डेरेक ओब्रायन का भी पहले ही हमने आपको बताया कि सस्पेंड जो है किया जा चुका है। तो आपको बता दें कि जो मांग उठ रही थी, विपक्षी दल जो है वो मांग उठा रहे थे इस दौरान और वो काफी ज्यादा आक्रोशित हो गए। क्या मांगे थे उनकी वो भी समझिए। उन्होंने कहा कि कल संसद में हुई बेहद गंभीर और खतरनाक सुरक्षा चूक पर दोनों सदनों में गृह मंत्री जो है विस्तृत जो है बयान दे और उनके बाद इस पर जो है चर्चा होनी चाहिए। दूसरा उन्होंने कहा कि घुसपैठ करने वालों को विजिटर पास दिलाने वाले BJP सांसद प्रताप सिम्हा के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई हो। तीसरी जो उनकी मांग थी वो ये थी कि Modi सरकार द्वारा इस पूरी तरीके से वैध और उचित मांगों को मानने से इनकार करने के कारण जो है आ, किसी भी तरीके का जो है एक्शन जो है लिया जाए या फिर इसके बारे में जो है आकर पूरी बात जो है बताई जाए, सदन में इसको जो है आप कह सकते हैं मुद्दे को उठाया जाए, उनका कहना था। और इसके बाद आपको बता दें कि लगातार जो है ये उचित मांग कर रहे थे, लगातार अगर आप कहेंगे बयानबाजी कर रहे थे, जिसके बाद राज्यसभा और लोकसभा की जो कार्रवाई है उसको स्थगित कर दिया गया था क्योंकि काफी ज्यादा हंगामा हो रहा था, काम नहीं हो पा रहा था और आखिरकार ये सुनने के लिए तैयार नहीं थे। जो चेयर पे विराजमान थे, जो स्पीकर थे, उसकी भी बात ये सुनने के लिए तैयार नहीं थे। जिसके बाद भारी हंगामे के बीच में पंद्रह विपक्षी सांसदों को सस्पेंड करने का ये बड़ा फैसला जो है लिया गया है। तो बाधा डालने के आरोप में पंद्रह सांसदों को पूरे सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया। लोकसभा और राज्यसभा दोनों जगह जो है जमकर हंगामा इन्होंने काटा, जिसके बाद पूरे शीत सत्र के लिए जो है उन्हें आउट कर दिया गया, उन्हें सस्पेंड कर दिया गया कि पूरे शीतकालीन सत्र के लिए आपको सस्पेंड किया जाता है, क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट जो है जिस तरीके से बिहेव करना चाहिए वो जो है वो भूल गए हैं। कोई पोडियम तक चला जा रहा है, कोई बयानबाजियां कर रहा है, कोई नारेबाजी लगा रहा है, पोडियम तक जाकर सवाल पूछ रहा है, जो कि अलाउड नहीं होता है। तो इतने आक्रोश को लेकर जिस तरीके से अनरूली बिहेवियर है, जिस तरीके से गलत बिहेवियर था, उस पर जो है ये एक्शन देखने के लिए मिला है। और उसके बाद सदन की कार्रवाई भी स्थगित हो गई है और निलंबन जो है देखने के लिए मिला है। और आपको बता दें कि टीएमसी सांसद से इसकी शुरुआत हुई और बैक टू बैक कई सारे लोगों की जो है अगर आप कहेंगे कि अब कुल मिला के पंद्रह लोगों को सस्पेंड कर दिया गया है, कई सारे नाम जो है सामने आ रही है। लगातार जो है वो मांग कर रहे थे प्रताप सिम्हा जो है BJP के सांसद, उनके नाम को भी उछाला जा रहा था और कहा जाता उसके खिलाफ एक्शन लीजिए, एक्शन लीजिए। और आखिरकार अगर आप कहेंगे कि पूरे सत्र के लिए संसद की कार्रवाई में बाधा डालने के आरोप में पंद्रह सांसदों को, जिसमें से नौ Congress के हैं और बाकी अन्य विपक्षी पार्टियों के हैं, उन्हें पूरे जो है शीतकालीन सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से बड़ा एक्शन लिया गया है। संसद चूक पर संसद में जो है जोरदार हंगामा हुआ, जिसके बाद नौ जो है Congress के एमपी और बाकी जो है विपक्षी गठबंधन के एमपी टोटल मिलाकर जो है पंद्रह सांसदों को, चौदह लोकसभा और एक राज्यसभा के सांसदों को निलंबित कर दिया गया है। और ऐसे में अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।